UP में आज कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा का तीसरा और आखिरी दिन है। यात्रा शामली से सुबह छह बजे शुरू हुई थी। जनता ने फूल और मालाओं के साथ राहुल गांधी का स्वागत किया। इसके साथ ही कई किसान संगठनों ने भी भारत जोड़ो यात्रा का समर्थन किया है। राहुल गांधी कल बुधवार को यात्रा समाप्त करने के बाद दिल्ली के लिए रवाना हुए थे। आज सुबह दिल्ली से लौटकर वो यात्रा में शामिल हुए। कुछ घंटों बाद यात्रा कंधारा और कैराना पहुंच जाएगी। कैराना के ऊंचा गांव में ये यात्रा करीब तीन घंटे तक विश्राम करेगी। शाम साढ़े तीन बजे करीब यात्रा फिर से शुरू होगी। UP में राहुल ने दो दिनों में 100 किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। UP में आज करीब 25 किलोमीटर का सफर पूरा करते हुए यात्रा पानीपत बॉर्डर से बॉर्डर के रास्ते हरियाणा में दाखिल होगी। यात्रा पांच जनवरी यानी आज शामली और छह जनवरी को कैराना से होकर हरियाणा के सोनीपत जिले में प्रवेश कर जाएगी। छह जनवरी से दस जनवरी तक भारत जोड़ो यात्रा हरियाणा में रहेगी। इसके बाद यह यात्रा ग्यारह जनवरी को पंजाब में प्रवेश करेगी और एक दिन के लिए उन्नीस जनवरी को हिमाचल प्रदेश से भी गुजरेगी। कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा बीस जनवरी को जम्मू कश्मीर में प्रवेश करेगी और तीस जनवरी को राहुल गांधी तिरंगा फहराकर इस यात्रा का समापन करेंगे।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।